ऑलराइट फ्रेंड्स, तो वेलकम बैक। इस वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं, इस वीडियो में हम लोग आ, ये करेंगे कि जो जितनी भी Transaction हो रही है उसका डेटा ना रिटेन नहीं हो पा रहा है, क्योंकि as soon as this program is running तभी हमारे पास चीज़ें क्या हो रही हैं, दिख रही है मेरे को। मैं चाहता हूँ कि इनका डेटा कहीं ना कहीं सिक्योर्ड रहे, स्टोर्ड रहे, और उसी से मैं क्या कर सकता हूँ, अपनी पास्ट Transaction भी देख सकूँ। तो उसके लिए मैं सबसे ऊपर एक फंक्शन बनाऊँगा जिसका नाम है सेव डेटा, ठीक है। सेव डेटा से मैं चीज़ें सेव कर पाऊँगा, ये रहा। और एक बनाऊंगा मैं लोड अंडरस्कोर डेटा, जिससे मैं डेटा को लोड कर पाऊँगा, ठीक है। तो सेव डेटा इन दोनों के केस में I will use my file handling का कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो फाइल हैंडलिंग में क्या होता है, with open blockchain dot T X T, मतलब blockchain dot T X T को बना रहा हूँ मैं। मैं बोल रहा हूँ blockchain dot T X T को ओपन करो। क्यों ओपन करो? क्योंकि कुछ राइट करना है। Mode is equal to write as F, ठीक है। अब take it as a syntax अगर आपको नहीं आता तो बाकी आप रिसोर्सेज से देख भी सकते हो, कई सारे रिसोर्सेज हैं इसके। तो मैं कह रहा हूँ blockchain dot T X T जो है इसको ओपन करो, कुछ राइट करना है। क्या राइट करना है? मैं बोलूँगा भाई राइट कर दो Blockchain को, सबसे पहली बात, ठीक है। Blockchain को सबसे पहली बात तो आप राइट कर दो, ठीक है। फिर एक, एक काम करते हैं, हमको क्या डालना है, हमको ओपन Transaction को भी डालना है, तो ओपन Transaction को भी मैंने राइट कर दिया। तो चलो कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। अब इन चीज़ों को कब कब राइट करना है, जैसी हमारे पास क्या हो, जैसी एक माइन हो ना ब्लॉक, जैसी माइन हो जाए एक ब्लॉक, तब भी मैं सेव अंडरस्कोर डेटा को कॉल कर दूंगा। तो एक बार रन करते हैं इन चीज़ों को, माइन करते हैं। तो माइन किया तो कह रहे हैं भाई राइट फंक्शन जो है वो स्ट्रिंग लेता है ना कि लिस्ट। तो भाई रो मत यार, तू रो क्यों रहा है इतना, है ना। हमने तेरे अंदर लिस्ट पास कर दी, तू रो रहा है, है ना। हम तेरे को स्ट्रिंग में बदल देंगे, तो स्ट्रिंग में बदल दिया हमने। हम इसको भी स्ट्रिंग में बदल देंगे, हमने इसको भी स्ट्रिंग में बदल दिया। बट दोनों के बीच में सेग्रीगेशन भी आना चाहिए, इसलिए file dot write back slash N भी कर दूंगा मैं, ठीक है। अब मैं करता हूँ उसको रन करूँगा और ये करूँगा तो देखो माइनिंग हो चुकी है और ये ब्लॉक भी बन चुका है हमारा, ये देखो, है ना। तो हम डेटा को रिटेन कर पाएंगे इन दिस केस. अब जब लोड डेटा को मैं कॉल करूँगा, लोड डेटा, तो लोड डेटा में भी सेम काम ही होगा मेरा, ठीक है। तो मैं बोलूँगा विद ओपन करो किसको, blockchain dot T X T file को, मोड इसका रहेगा आपका रीड मोड एज एफ, और फाइल का जितना भी कंटेंट है आप एक एक करके रीड कर दो, और लाइंस, लाइन बाय लाइन। तो रीड लाइंस, रीड लाइन से क्या होता है कि पहली ये वाली लाइन रीड करता है, फिर ये वाली लाइन रीड करता है, और इन दोनों को लिस्ट के तौर पे दे देता है। तो इसने लिस्ट के तौर पे बना दिया। अब मैं क्या बोलूँगा, मैं बोलूँगा Blockchain कौन से पार्ट में है, Blockchain है कंटेंट के जीरोथ पार्ट में, और जो मेरा ओपन Transactions है वो फाइल कंटेंट के, फाइल कंटेंट के फर्स्ट पार्ट, फर्स्ट इंडेक्स पे है, ठीक है। इतना मैंने कर दिया इसको। तो फाइल को रीड कर दिया गया और फाइल को रीड करके मेरा Blockchain जो है एकदम ठीक है, बिना किसी दिक्कत के। अभी जो Blockchain वाला वेरिएबल है ना, ये ना लोकल वेरिएबल बन गया यहाँ पे। मैं चाहता हूँ कि इसी वेरिएबल में चेंज आए, जबकि मैं ऐसा करूँगा तो एक नया वेरिएबल बना के दे देगा। तो बोलूँगा ग्लोबल Blockchain, global blockchain और ग्लोबल ओपन Transaction, जिससे क्या होगा कि ग्लोबली वाले वेरिएबल के अंदर चेंज आएगा, ठीक है। तो ये कीवर्ड होता है बेसिकली जिससे हम क्या करते हैं, फंक्शन के अंदर ग्लोबल वेरिएबल का इस्तेमाल करते हैं। तो रन करते हैं इसको, मान लो अब मैं क्या करता हूँ, रन किया मैंने, और रन करने से पहले मेरे को लोड डेटा भी कॉल कर देना चाहिए था, लोड डेटा, ठीक है। तो इसको मैंने रन किया, फिर से रन किया, तो रन तो कर दिया। मैं करंट Blockchain को प्रिंट करता हूँ, तो प्रिंट किया मैंने, तो देखो दिक्कत आ गई। दिक्कत पता क्या है, दिक्कत बहुत छोटी सी दिक्कत ही आई है, देखो प्रिंट ही नहीं हुआ, कुछ अजीब सा प्रिंट हो गया। तो दिक्कत ये आई है कि जो रीडिंग करी है ना उसने, हमने डाला कैसे था, हमने डाला था स्ट्रिंग की फॉर्मेट में, और रीड करेगा तब भी स्ट्रिंग की फॉर्मेट में करेगा, बट Blockchain क्या है, एक लिस्ट है, है ना, तो लिस्ट के तौर पर चाहिए, मतलब एक डेटा से दूसरे डेटा में कन्वर्ट करने में दिक्कत हो रही है। तो क्या करो आप ना, जेसन में कर दो सारा काम, जेसन में। मैं आपको बताता हूँ क्या, जब भी डाल रहे हो ना Blockchain को तो जेसन में कन्वर्ट करके डाल दो, जेसन डॉट डम्प्स, ठीक है। जब भी आप डाल रहे हो तो जेसन के तौर पे आप डाल दो, जेसन डॉट डम्प्स। और जब लोड कर रहे हो ना, लोड कर रहे हो तब जेसन के तौर पे उसको लोड कर लो और वो लिस्ट में कन्वर्ट करके आपको दे देगा। तो जेसन डॉट डम्प्स की जगह जेसन डॉट लोड्स होना चाहिए, जेसन डॉट लोड्स। और इसको भी कर रहे हो तो जेसन डॉट लोड्स, ठीक है। तो मेरी बात आप समझो ध्यान से, वो ये है कि हम स्ट्रिंग के फॉर्मेट में डाल रहे थे, अब नहीं डालेंगे, अब जेसन बना के डालेंगे, जेसन बना के डालेंगे। तो रीड करेंगे तब भी जेसन रीड होगा, और जब जेसन रीड होगा तो जेसन को इस टाइप में कन्वर्ट करना आसान पड़ जाएगा, ठीक है। Blockchain की लिस्ट में कन्वर्ट करना आसान पड़ जाएगा। तो ये हो गया। अब जेसन ना एक एक चीज़ को रीड कर लेता है, एक एक चीज़ को, तो बैक स्लैश एन को भी रीड कर लेगा वो। तो मैं बोलूँगा कि भाई Blockchain तो ठीक है, बट आप Blockchain को बैक स्लैश एन मत रीड कर लेना, तो ठीक है भाई। रन करते हैं, जैसे ही रन किया तो कह रहा है ये कुछ इशू कह रहा है। अच्छा ब्लॉक इसको हटाते हैं, काम करते हैं, क्योंकि अभी ना अभी Blockchain में इसमें जेसन तो गया नहीं है, अभी तो सिर्फ स्ट्रिंग गई हुई है। पहले जेसन डालते हैं, तो जेसन डाल दिया मैंने, हाँ डाल दिया। क्विट करते हैं, दस कॉइन अभी आ गया मेरे पास। अब मैं इसको अनकमेंट करके अब जेसन से लोड करता हूँ मैं, और करंट Blockchain को प्रिंट कर रहा हूँ। अब देखो आ चुकी है मेरी, ठीक है, अब देखो मेरी आ चुकी है। समझने वाली बात यह है कि हमने क्या किया है, जितना भी हम डेटा स्टोर कर रहे हैं इसके अंदर वो डेटा जेसन की फॉर्मेट में है, ठीक है। और जब लोड कर रहे हैं तो जेसन डेटा ही लोड कर रहे हैं, बट उसको कन्वर्ट कर दे रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो इतनी सी बात आपको समझ लेनी है कि हम जेसन का इस्तेमाल कर रहे हैं बार बार, ठीक है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। आने वाली वीडियोस में कुछ और इसमें काम करना है वो हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।